हेलो ऑल ऑफ यू, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल स्टडी फॉर RAS में। आज हम जो है प्रैक्टिस, डेली प्रैक्टिस सेट के जो क्वेश्चंस हैं, जो 10 क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करेंगे। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो डाला है, ये वीडियो आपको डेली मिलेंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको उपलब्ध होंगे। तो दोनों माध्यम के जो आर एस एस्पिरेंट है वो इन सवालों को रोज़ हल करें, जिससे कि आपका प्रीलिम्स के लिए जो है आपकी तैयारी हो पाए। हम शुरू में बड़े ज़्यादा टफ क्वेश्चन हम नहीं ले रहे हैं और ज्योग्राफी से संबंधित प्रश्नों पर ज़्यादा बल दे रहे हैं, वो इसीलिए क्योंकि अभी मेरी ज्योग्राफी लेक्चर सीरीज़ जो है वो उपलब्ध है और आप उसको देखिए और उसके नोट्स बनाइए और ज्योग्राफी से जुड़े रहिए ताकि हम सेवन टू टेन डेज़ के अंदर ज्योग्राफी को फिनिश कर सकें, कुछ पोर्शन जो है उसका ख़त्म कर सकें। तो चलिए हम जो प्रैक्टिस सेट है उसको शुरू करते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे देखिए, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। पर्वत श्रेणियाँ और सर्वोच्च चोटी आपको दे रखी है, ठीक है, तो आपको इनको सुमिलित करना है। तो आप ध्यान से देखिए, अपलेशन माउंटेन्स की सर्वोच्च चोटी जो है वो है माउंट मिशेल, ये सभी जानते हैं। अलास्का जो माउंटेन्स हैं उनकी सर्वोच्च चोटी है दिनाली, माउंट दिनाली। रॉकीज़ की है माउंट एल्बर्ट और एंडीज़ की है अकानकागुआ। ये आपको याद रखना है। और जब हम ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ाएंगे तो हम एक एक कॉन्टिनेंट आपको पढ़ाएंगे और उसमें कौन सी सर्वोच्च चोटी है जो महत्वपूर्ण है, बस वही पढ़नी है, वो हम सारी आपको बताएंगे। इसलिए ज्योग्राफी के लिए हमारे लेक्चर्स ज़रूर सुनिए। तो अपलेशियन माउंटेन्स जो है वो आपके कहाँ है? माउंट मिशेल के अंदर हाईएस्ट पीक है, अलास्का की हाईएस्ट पीक माउंट दिनाली है, रॉकीज़ की हाईएस्ट पीक माउंट एल्बर्ट है, एंडीज़ की माउंट अकानकागुआ है। दूसरे सवाल पे चलते हैं। आपको नदियों को उनकी सिटीज़ के साथ में मैच करना है, कौन सी नदी किस सिटीज़ में जाके बहती है, ठीक है। तो सीन नदी जो है वो पेरिस के अंदर है, ठीक है, और आपकी टाइबर नदी, टाइबर नदी जो है वो आपकी रोम के अंदर, डेन्यूबे नदी जो है आपकी वियना में और नाइपर नदी जो है आपकी कीव में। यानी कि इसका सही उत्तर आप इसमें हिंदी में भी देख सकते हैं, सीन नदी पेरिस में, ठीक है, और टाइबर नदी जो है वो रोम में, आपका बी इसका सही उत्तर है। डेन्यूबे नदी जो है आपकी वियना में और नाइपर नदी जो है कीव में। तो मैं आपको बताना चाहूँगी जो डेन्यूबे नदी है वो जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट जो है माउंटेन, वहाँ से इसका ओरिजिन होता है। इसको फिर से लिख देते हैं, ब्लैक फॉरेस्ट जो है, ठीक है, वहाँ से जर्मनी से जो है इसका उद्गम होता है और ये यूरोप की दूसरी सबसे लंबी नदी है। तो पहली कौन सी है? पहली नदी जो है वो है वोल्गा। यूरोप की सबसे लंबी नदी अगर आपसे पूछा जाए तो वो है वोल्गा, पहली सबसे लंबी नदी। और दूसरी सबसे लंबी नदी जो है वो आपकी है डेन्यूबे, ठीक है। इसके बारे में दो तीन फैक्ट्स और हैं कि डेन्यूबे की लंबाई कितनी है और डेन्यूबे कितने देशों से होके गुजरती है और कितने जो कैपिटल्स हैं, जो राजधानियां हैं, उनसे होके निकलती है। तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे।
नेक्स्ट सवाल पे हम चलते हैं। कंपिली किसकी सहायक नदी है? तो ध्यान से देखिए, कंपिली जो है ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, जो लेक मानसरोवर है आपकी, मानसरोवर झील, वहाँ से ये निकलती है और अरुणाचल प्रदेश में जब ये एंटर होती है तब इसका नाम जो है ब्रह्मपुत्र हो जाता है। हमारे देश के जो अरुणाचल प्रदेश राज्य है नॉर्थ ईस्ट का, वहाँ से ये एंटर होती है और जहाँ वहाँ इसका नाम जो है ब्रह्मपुत्र हो जाता है। इसकी कई सहायक नदियाँ हैं, जिनमें से एक जो दक्षिणतम जो सहायक नदी है उसका नाम है कंपिली, जिसी पे एक क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, ठीक है। नेक्स्ट सवाल। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूँ कि यहाँ पे जो ये नीपर नदी है, नाइपर जो नदी है, जो कि आपकी कीव में है, कीव यूक्रेन के अंदर है, ठीक है। तो ये जो है यूक्रेन की सबसे लंबी नदी है, इसका आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, और जो आपकी कंपिली नदी है ये सिर्फ दो ही राज्यों में बहती है, जिसका नाम है असम और मेघालय। नदियों के बारे में कुछ फैक्ट्स क्या है हमेशा याद रखने चाहिए। ट्रिवियल फैक्ट्स होते हैं, लेकिन परीक्षाओं में ऐसे ही उठा के प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो आप जितना हो सके जो मुख्य नदियां हैं, ज़्यादा छोटी नदी ना हो, मुख्य नदी या ऐसी नदी जो चर्चा में चल रही हो, उन पर विशेष कर फोकस रखें, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, यदि एक झील में बड़ी मात्रा में कार्बनिक कचरा डाला जाता है तो इसकी जैविक ऑक्सीजन डिमांड, इसको इंग्लिश में कहते हैं बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, बीओडी। मैं आपको बीओडी और सीओडी, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड और बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड दोनों को पढ़ाऊंगी। अभी के लिए आप ये जान लीजिए कि बीओडी और सीओडी मतलब जितना भी जो कोई वाटर बॉडी है, कोई जलीय जो जो जल है जिसमें उस उस बॉडी में अगर जितनी ज़्यादा बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड होती है, उससे हम पॉल्यूशन का पता लगा सकते हैं कि इसमें कितना पॉल्यूशन होता है। तो अगर यहाँ पर कार्बनिक कचरा डाला जाता है तो इसकी जैविक ऑक्सीजन डिमांड जो है वो कम हो जाती है, ठीक है, क्योंकि फिर ऑक्सीजन कम मात्रा में चाहिए होता है और उससे में पॉल्यूशन ज़्यादा बढ़ जाता है। नेक्स्ट सवाल देखिए, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक जोड़ता है। ये जो नेशनल वाटरवेज है ये आपके प्रीलिम्स के अंदर है। अगर आपने अभी तक प्रीलिम्स के सिलेबस का एनालिसिस नहीं देखा हो तो वो ज़रूर देखिए, जिससे कि आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि क्या-क्या आपको पढ़ना है। तो राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक जो है वो जोड़ता है इलाहाबाद से हल्दिया, सॉरी इलाहाबाद को हल्दिया से, ठीक है। इलाहाबाद का भी जो नाम है वो नाम बदल के प्रयागराज रख दिया गया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। Sinai peninsula lies between, Sinai प्रायद्वीप जो है वो किस किस के मध्य है, आपको सवाल दिख रहा होगा। आप जो है स्क्रीन को फुल करके और फिर इस सवालों को देखा करिए ताकि आपको क्लैरिटी पूरी रहेगी। तो सिनाई जो आपका पेनिनसुला है वो किसके बीच में है, सिनाई प्रायद्वीप किसके बीच में है? इसका उत्तर है स्वेज की खाड़ी और अकाबा की खाड़ी के मध्य, ठीक है। आप अगर नक्शे में देखेंगे तो ये आपका इजिप्ट है, जिसको कि आप मिस्र बोलते हैं, ठीक है, मिस्र।
सुना होगा आपने मिस्र के बारे में, अफ्रीका के अंदर है। तो इसके इधर जो इस साइड में जो है वो है स्विस कैनाल, यानी कि गल्फ ऑफ स्विस, सॉरी, जिसको आप कहते हैं गल्फ ऑफ स्विस, स्वेज की खाड़ी। और इस तरफ जो आप देखेंगे वो है गल्फ ऑफ अकाबा, यानी कि अकाबा की खाड़ी। तो इन दोनों के बीच में जो है आपका सिनाई प्रायद्वीप है, यानी जिसमें इजिप्ट है। इजिप्ट के जो इस एरिया को ही सिनाई प्रायद्वीप कहा जाता है, सिनाई पेनिनसुला कहा जाता है। अच्छा, पेनिनसुला का अर्थ क्या होता है? पेनिनसुला का अर्थ ये होता है कि कोई ऐसा लैंड मास, यानी कि ऐसा कोई भूमि का टुकड़ा जो तीनों तरफ से जल से, जलीय मार्गों से या जल से जो है घिरा हुआ रहता है। इसीलिए हम जो हमारा भारतीय जो प्रदेश है, साउथ वाला पोर्शन है, उसको हम बोलते हैं इंडियन पेनिनसुला, ठीक है। यानी कि हमारे यहाँ पर क्या है, अरेबियन सी है, अरब सागर है, यहाँ पर क्या है, बंगाल की खाड़ी है, और यहाँ पर भी वाटर है जो इन दोनों का कॉन्फ्लुएंस है, ठीक है। यानी तीनों तरफ से जो हमारा इंडिया का लैंड मास है वो पानी से घिरा हुआ है, उसी को प्रायद्वीप कहते हैं और अंग्रेजी में पेनिनसुला। नेक्स्ट सवाल, ये तो हो चुका है। Rani Gaidinliu was involve in which among the following movements? Rani Gaidinliu निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित थी? तो इसका आप सवाल का ध्यान रखिएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन, गांधी जी का जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था, जिसको हम कहते हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1931, उनसे ये संबंधित थी। और एक चीज़ और, इनका जो जन्म है वो मणिपुर में हुआ है, ठीक है। और इसके बाद में इनको जो है जेल हो गई थी, जब इन्होंने इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया उसके बाद इनको जेल हो गई थी, और स्वतंत्रता के बाद जो है ये आज़ाद हुई थी। तो जेल में इनसे गांधी जवाहरलाल नेहरू जी मिलने गए थे और उन्होंने जो है इनको रानी की उपाधि दी थी, ठीक है। तो इनके बारे में पूछा जा सकता है, ये बहुत चर्चा में भी थी। नेक्स्ट है आपका, by which of the following separate electorate was started in India? निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत में पृथक निर्वाचन पद्धति की शुरुआत की गई? तो सबसे पहले जो है पृथक निर्वाचन पद्धति की शुरुआत जो है 1909 में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के द्वारा की गई। 1909 में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के द्वारा की गई। जब हम आपको पॉलिटी पढ़ाएंगे तो हम आपको सारे Morley Minto reforms, Chelmsford reforms, 1935 का एक्ट, 1947 का जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट है, ये सारे एक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे, तो उसकी आप चिंता ना करें। लेकिन ये याद रखें कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि इसके द्वारा जो है सेपरेट इलेक्टोरेट्स दिया गया था दलितों को, ठीक है। तो ये आप याद रखें, मुस्लिम्स को और उसके बाद में दलितों को दिया गया था। तो मुस्लिम्स को जो है सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया, सॉरी, जो मुस्लिम जो समुदाय है उसको जो है सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया। इससे हुआ क्या कि हमारे देश के अंदर जो है जो सांप्रदायिकता है, जिसको हम बोलते हैं सांप्रदायिकता की जो भावना है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई, यानी हिंदू मुस्लिम में बट गए हम लोग, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे कि मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के द्वारा जो है सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया। उसके बाद में सवाल देखिए, आखिरी सवाल आज का, निम्नलिखित में से किस विचारक को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है? तो महादेव गोविंद रानाडे जो हैं उनको जो है महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। जब हम आपको एथिक्स पढ़ाएंगे तो एथिक्स के अंदर जो है एम जी रानाडे के ऊपर कुछ लाइंस आपको पढ़नी होगी, क्या उनकी फ़िलासफ़ी थी, क्या उनका नीतिशास्त्र था। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मैं कुछ बातें आपको बताना चाहूँगी। पहली चीज़ तो ये कि ये जो डेली प्रैक्टिस सेट है इसको आप रोज़ करिए, जिससे कि क्या है, आप छोटी छोटी शुरुआत करेंगे तो उससे आपको कॉन्फिडेंस मिलता रहेगा। और इसी प्रकार के सवाल जो हैं आरपीएससी की परीक्षाओं में, विशेषकर आरएस में पूछे जाते हैं। दूसरा ये है कि मैंने ज़्यादातर ये कोशिश की है कि मैं वीडियो में कोई अनावश्यक बातें ना करूँ जिससे आपका समझ आया हो और आप जो है सीधा कंटेंट अच्छा जो है, अच्छा कंटेंट जो है उसको पढ़ सकें। मेरा एक वीडियो है आरएस की तैयारी कैसे करें, किस प्रकार से करें, हर प्रकार के विद्यार्थी को एड्रेस करता है, चाहे आप ग्रामीण परिवेश के हों, चाहे आप एक्स सर्विसमैन हों, उसके बाद में या आप जॉब के अंदर हों, तो उसको आप ज़रूर देखें। उसमें आपकी सारी शंकाएं जो है उसका समाधान तीस मिनट में किया गया है। और उसके अलावा जो है मैं इस चीज़ में विश्वास नहीं रखती कि आप किसी भी एक वीडियो को आ, में एक सवाल के ऊपर आप बीस बीस मिनट खर्च करें। मैं ये मानती हूँ कि एक वीडियो भले दस मिनट का हो और उसके अंदर काम की चीज़ जो हो वो बताई जाए स्टूडेंट्स को, जिनके जिससे कि उनका समय व्यर्थ ना हो। तो आप भी इस चीज़ को अपने लाइफ में फॉलो कीजिए, समय व्यर्थ ना करें और जो काम की चीज़ें हैं जहाँ से वो मिल रही है सिर्फ वहीं से लें। तो इसी के साथ आज का वीडियो इतना ही। आज दूसरा वीडियो भी आएगा ज्योग्राफी के ऊपर, तो stay tuned for more videos. Hindi English दोनों को एक में कंपाइल करेंगे डेली प्रैक्टिस सेट में, और ज्योग्राफी जो है उसको हिंदी में अलग से पढ़ाया जाएगा। तो तब तक के लिए thank you very much and all the very best. तैयारी करते रहिए।